नमस्कार, मैं Abhishek Raj, CEO founder Easy Way Global. दोस्तों, Mishra dhatu निगम लिमिटेड में भर्ती निकाली गई। ये भारत सरकार की मिनी रत्ना कंपनी है और इसमें जो भर्ती निकाली गई है आईटीआई और DIPLOMA के लिए भर्ती निकाली गई है। बहुत अच्छी वैकेंसी है, आप इसमें अप्लाई करके इसका तैयारी कर सकते हैं। इसमें लिखित परीक्षा और स्किल टेस्ट क्वालिफाई करने के बाद आपका सिलेक्शन होने वाला है। तो आइए इसके बारे में डिटेल्स में हम जानेंगे। एक सूचना है कि मेरा फेसबुक पे एक पेज था इंजीनियर Er.abhishek Raj, जिसको हैक कर लिया गया और उस पेज पे अश्लील तस्वीरें अपलोड की जा रही है। आप लोग थोड़ा सा पेशेंस रखेंगे क्योंकि बहुत सारे हमारे शुभचिंतकों का लगातार कॉल मैसेज आ रहा है कि आपके पेज पे अश्लील तस्वीर अपलोड की जा रही है। मैं इसकी सूचना बहुत जगह दिया हूँ, फेसबुक से भी कॉन्टेक्ट किया हूँ। बहुत जल्द उम्मीद करता हूँ कि पेज मेरा रिकवर हो जाएगा, तो थोड़ा बहुत आप लोग मेरा सहयोग जरूर करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। इसमें अप्लाई करने के लिए क्या करना होगा, तो सबसे पहले easy way global dot in ये वेबसाइट सर्च कर लीजिएगा, क्योंकि easy way global dot in पे आईटीआई के संबंधित सभी वैकेंसियों के बारे में जानकारी दी जाती है। ये पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा, ठीक है ना। और यहाँ पे आईटीआई जॉब है, इसके नीचे गवर्नमेंट जॉब है, ठीक है ना। इस गवर्नमेंट जॉब पर क्लिक कर लीजिएगा, ठीक है। जैसे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ये गवर्नमेंट जॉब बहुत सारे अपडेट आपके यहाँ पे दिखाई देगा। हम जिस भर्ती के बारे में हम चर्चा कर रहे हैं वो है ये midhani बोलते हैं शॉर्टकट में, इसको Mishra dhatu निगम लिमिटेड बोलते हैं। इसके यहाँ पे रीड मोड पर क्लिक कर लेना है और क्लिक करने के बाद आपके सामने इसका डिटेल्स notification खुलेगा। यहाँ पर सारा डिटेल्स दिया गया है। अब नीचे स्क्रॉल करके आएंगे तो यहाँ पे देखिए जूनियर ऑपरेटिव ट्रेनिंग के इक्कीस पद है और सीनियर ऑपरेटिव ट्रेनिंग का तैंतीस पद है, ठीक है ना। यहाँ से ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए क्लिक कर सकते हैं, notification के लिए इस पर क्लिक कर सकते हैं और ऑफिशियल वेबसाइट के लिए इस पर क्लिक कर सकते हैं। तो चलिए notification को हम डाउनलोड करते हैं। पहले आपके सामने ये notification ओपन हो गया है। आइए इसके बारे में हम देखते हैं क्या क्या लिखा हुआ है। सबसे पहले आप देख सकते हैं Mishra dhatu निगम लिमिटेड, ठीक है, ये मिनी रत्ना कंपनी है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, भारत सरकार का, और यहाँ पे भर्ती निकाली गई है, ठीक है। यहाँ पे सबसे पहले हम पोस्ट के बारे में हम चर्चा करें तो देखिए पहला जो पद निकाला गया है जिसमें जूनियर ऑपरेटिव ट्रेनिंग है, जीओटी बोलते हैं, फिटर के लिए है। और इसमें जो सैलरी है, आपका जो सैलरी पैटर्न है बीस हजार इनिशियल पे स्केल रहेगा और इसको अगर हम काउंट करते हैं तो लगभग तीस पैंतीस हजार सैलरी आपको टोटल मिलाकर मिलेगा, ठीक है। और सीटीसी पर एनम दिया हुआ फोर पॉइंट सेवन लाख, ठीक है ना। सीटीसी मतलब ये एनुअली होता है, तो चार लाख सत्तर हजार रुपए आपको साल के मिलेंगे, ठीक है ना। और नंबर ऑफ पोस्ट की बात करें तो इसमें भी कैटेगरी है अलग अलग। देखिए यहाँ पे फिटर के लिए यहाँ पे तेरह है, ठीक है। दूसरा हम बात करें जूनियर ऑपरेटर ट्रेनिंग वेल्डर के लिए, तो वेल्डर के लिए दो पद निकाले गए हैं। जूनियर ऑपरेटर ट्रेनिंग इलेक्ट्रीशियन की बात करें तो यहाँ पे इलेक्ट्रीशियन के छह पद निकाले गए हैं। ये तीनों के लिए चार लाख सत्तर हजार सैलरी आ, साल का टोटल पैसा आपको मिलने वाला है, ठीक है।
और इधर अपर एज लिमिट की बात करें तो 30 साल है, ठीक है ना। अपर एज लिमिट कितना है, 30 साल है। इसके नीचे जो तीन पद निकाले गए ये DIPLOMA के लिए, जैसे सीनियर ऑपरेटिव ट्रेनिंग के लिए, एसओटी के लिए मेट्रोलॉजी में आ, इनके लिए 20 पद निकाले गए हैं। सैलरी की बात करें तो इक्कीस हजार नौ सौ सैलरी है और इनका टोटल साल का बात करें तो एक साल में इनको पांच लाख एक हजार रुपए दिया जाएगा, ठीक है। उसी तरह सीनियर ऑपरेटिव ट्रेनिंग मैकेनिकल के लिए बात करें जो DIPLOMA किए हैं उनके लिए ये दस पद निकाले गए हैं और इलेक्ट्रिकल के लिए यहाँ पर तीन पद निकाले गए हैं, ठीक है। ये पद का संख्या था और नंबर ऑफ जो वैकेंसी है उसके बारे में हम चर्चा कर रहे थे। ये सैलरी अब करा। अब हम आगे बढ़ेंगे, क्वालिफिकेशन की बात करें तो फिटर के लिए जो क्वालिफिकेशन यहाँ पर दिया गया है, सबसे पहले आपको दसवीं पास होना चाहिए, आपको आईटीआई होना चाहिए और साथ में आपको अप्रेंटिसशिप होना चाहिए, नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट एनएससी उसी को बोलते हैं। तो आपके पास तीन तरह का क्वालिफिकेशन चाहिए, दसवीं पास होना चाहिए, आईटीआई फिटर ट्रेड से होना चाहिए, प्लस में अप्रेंटिसशिप होना चाहिए, ठीक है। अब बात कर लेते हैं हम वेल्डर के लिए, तो वेल्डर में वही कहानी है, दसवीं पास होना चाहिए, आईटीआई वेल्डर्स होना चाहिए और अप्रेंटिसशिप आपका होना चाहिए किसी भी कंपनी से, ठीक है ना। इलेक्ट्रीशियन की हम बात करें तो यहाँ भी वही कंडीशन दिया है कि दसवीं पास होना चाहिए और आईटीआई इलेक्ट्रीशियन ट्रेड्स होनी चाहिए और आपको नेशनल अप्रेंटिसशिप सर्टिफिकेट पास होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है चौथा नंबर पर शॉर्ट सीनियर ऑपरेटिव ट्रेनिंग के लिए मेट्रोलॉजी में बोला कि DIPLOMA होना चाहिए आपका मेट्रोलॉजिकल इंजीनियरिंग से और 60% मार्क्स आपका होना चाहिए DIPLOMA में। उसी तरह मैकेनिकल के लिए हम बात करें तो मैकेनिकल में DIPLOMA मैकेनिकल इंजीनियरिंग से होना चाहिए और 60% मार्क्स आपका होना चाहिए। उसी तरह से हम इलेक्ट्रिकल की बात करें तो इलेक्ट्रिकल होना चाहिए, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से आपका DIPLOMA होना चाहिए और 60% मार्क्स होना चाहिए आपका DIPLOMA में। ये रहा इसका क्वालिफिकेशन डिटेल्स, ठीक है। अब बात करेंगे सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होगा। सिलेक्शन के लिए देखिए यहाँ पे दिया हुआ, सबसे पहले रिटन टेस्ट होगा जो 100 नंबर का होगा, ठीक है ना, 100 रिनोक टू पचासी मार्क्स। ये टोटल जो आपका सिलेक्शन होगा 100 मार्क्स होगा, लेकिन रिटन टेस्ट कितना होगा, पचासी मार्क्स का होगा, ठीक है। क्वालिफिके, क्वालिफिकेशन के लिए आपको 15 नंबर मिलेंगे, ठीक है ना। तो पचासी या 15 कितना हो जाएगा, 100 हो गया, ठीक है ना, तो वही दिया हुआ है। ट्रेड टेस्ट केवल पास करना है, पास फेल करेगा ट्रेड टेस्ट में कोई नंबर नहीं मिलेगा, मतलब स्किल टेस्ट की बात कर रहा है। और टोटल की बात करें तो 100 मार्क्स पर आपका सिलेक्शन होगा, पचासी ये और 15 ये, ठीक है। और क्वालिफिकेशन में जो नंबर मिलेगा उसके लिए नीचे दिया गया है, कैसे मिलेगा देखिए, qualification 10 marks for minimum educational qualification, 2 marks for every additional qualifi-, relevant qualification, subjected to maximum 15 marks. बोल रहा है कि मिनिमम 10 मार्क्स मिलेगा आपको क्वालिफिकेशन के लिए, और अगर आपके पास एडिशनल क्वालिफिकेशन कोई है तो उसके लिए पर क्वालिफिकेशन 2 मार्क्स दिए जाएंगे, ठीक है। ये कुल मिलाकर 15 नंबर दिया जाएगा। रिटन टेस्ट में आपको 100, जो 85 नंबर है उसके लिए आपको 90 मिनट टाइम मिलेगा, ठीक है ना। और इसमें किसी तरह का कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है, ठीक है। ये डिटेल्स यहाँ पर दिया हुआ सिलेक्शन के लिए।
अब जनरल कंडीशन यहाँ पर दिया गया है कि भाई कंडीशन ये है कि आपको इंडिया का होना चाहिए, ठीक है ना। और ये सारा एज का काउंटिंग जो भी यहाँ पे डिटेल्स है वो अठारह दस दो हज़ार तेईस तक काउंट किया जाएगा, मतलब अठारह अक्टूबर तक आपका जो एज है, आपका जो क्वालिफिकेशन, ये सब पूरा होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे लास्ट डेट की बात करें तो लास्ट डेट यहाँ पे देखिए दिया हुआ है एक ग्यारह दो हजार तेईस, मतलब एक नवंबर को इसका अंतिम डेट है फॉर्म भरने का, ठीक है। तो एक नवंबर से पहले इस फॉर्म को भर दीजिएगा, नहीं तो आप फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाएंगे, ठीक है। और भी बहुत सारा चीज यहाँ पे लिखा हुआ है, आप अपने अकॉर्डिंग देख लीजिएगा। ओबीसी, एससी, एसटी इस, इनको लिए जो छूट मिलता है एज में या सिलेक्शन में, वो सब चीज यहाँ पर मिलने वाला है आपको, ठीक है। बाकी फॉर्म को ऑनलाइन भरना है और फॉर्म भरने के लिए आपको मैंने पहले ही बताया था कि वेबसाइट पर वहाँ पर ऑनलाइन अप्लाई के लिए क्लिक कर लीजिएगा और क्लिक हो जाएगा, ठीक है। रिटन एग्जाम क्वालिफाई करने के बाद आपको करना होगा स्किल टेस्ट को पास, ठीक है ना। और स्किल टेस्ट के लिए हमारे यहाँ बैच चलता है, स्टार्ट होने वाला है, तो आप स्किल टेस्ट का भी तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। अब फॉर्म भरने के लिए जो पेमेंट है सौ रुपये लगेगा, ठीक है। और बाकी अदर जो पेमेंट है अलग अलग कैटेगरी के अनुसार उसमें कुछ छूट दिया जाएगा, बाकी आपको सौ रुपये पेमेंट है, ठीक है। और लिखा है candidate need to not send hard copy, hard copy भेजने की कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। आपको ऑनलाइन ही फॉर्म को अप्लाई करना होगा। तो इतना ही डिटेल्स इसमें दिया गया है। बाकी सिलेबस क्या रहेगा, तो सिलेबस यही रहेगा, एनसीवीटी का जो टेक्निकल का जो सिलेबस है वही यहाँ भी सिलेबस रहेगा। थोड़ा बहुत मैथ, रीजनिंग और जनरल साइंस वगैरह पूछेगा, पूरी तरह से ये टेक्निकल नहीं होता है। और डिप्लोमा वाले के लिए जो डिप्लोमा का में आपका सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे सवाल पूछे जाएंगे। अधिक जानकारी के लिए आप इसके वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं। और कोई मन में सवाल हो, कुछ पूछना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और पुराने हैं तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you so much.